अ, सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार बेटा। और जैसा कि हम लोग डेली कुछ ना कुछ कोटा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो बातें हैं उनको लेकर के चर्चा करते हैं। आज मैं फिर थोड़ी सी चर्चा आप लोगों के साथ करना चाहूँगा। एक तो ये कि अभी भी कुछ चीज़ें जो है यूनिवर्सिटी से रिलेटेड क्लियर नहीं हो पाई है, जिनको लेकर के बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि अनिवार्य विषयों को लेकर के हम लोग इसमें चर्चा करेंगे। कंपलसरी के पेपर इस साल कौन-कौन से होंगे अनिवार्य विषय को लेकर के, और दूसरा जो है अनिवार्य विषयों के साथ-साथ मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा आप लोगों के Exam फॉर्म में जो डॉक्यूमेंट चाहिए ना उनको लेकर के भी चर्चा हम लोग करेंगे कि कौन-कौन से जो अनिवार्य विषय हैं वो आपको ऑप्ट करने हैं और Exam फॉर्म जो है कब से शुरू होंगे और Exams कब से हो सकती हैं, ये कुछ चीज़ें हैं और बहुत संक्षेप में चर्चा करेंगे। इसलिए जो भी बच्चे देखें, एक तो आप लोग जो है टेलीग्राम पर DS Educator को डाउनलोड करके रखें। ये DS Educator आप सर्च करोगे तो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसके अतिरिक्त एक जो मेन चीज़ मेन चीज़ है वो ये भी है कि मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर करना शुरू किया है, ओल्ड पेपर जल्दी से साझा कर दूंगा। तो ये आप लोग जो है थोड़ा सा अपने दिमाग में बैठा के रखें तो हम लोग जो है कुछ अपडेट्स आप लोगों के साथ साझा करते रहेंगे। देखिए, फर्स्ट सेम में अनिवार्य विषय आपको हिंदी या इंग्लिश में से कोई एक लेनी है, इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक लेनी है। आ, कुछ कॉलेजों में ये बांट दिया है, हमारे यहाँ बांटा नहीं है। जो स्टूडेंट्स हिंदी लेना चाहे वो हिंदी Exam फॉर्म में भर देना और जो बच्चे इंग्लिश भरना चाहे वो इंग्लिश भर देना। जो फर्स्ट सेम में हिंदी भरेंगे उनका सेकंड सेम में इंग्लिश होगा, जो फर्स्ट सेम में इंग्लिश भरेंगे उनका सेकंड सेम में हिंदी होगा। बस ये अंतर थोड़ा सा आएगा, इसके अलावा कोई भी आ, ऐसा चेंज नहीं है जो आपको करना है। आ, दूसरा ये है कि Private और रेगुलर सभी के लिए है, तो इस बात को लेकर के बार बार में नहीं कहे, कोटा में Private और रेगुलर सभी के लिए सेमेस्टर है और फर्स्ट ईयर में भी और एमए प्रीवियस में भी है। तो एमए प्रीवियस में भी सेमेस्टर होगा, इसको लेकर के अब किसी भी प्रकार का संदेह हम किसी के मन में नहीं होना चाहिए। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि सेकंड ईयर थर्ड ईयर का पैटर्न वही है जो लास्ट ईयर था, उसमें कोई परिवर्तन नहीं रहेगा। Exam फॉर्म मैंने पहले ही कहा था पाँच से दस जनवरी के बीच में निश्चित तौर पर आ जाएंगे। यदि हम लोग Exams की बात करें तो Exams जो हैं आप लोगों के संभवतया it may be possible कि आप लोगों के जो Exams हैं वो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में शुरू हो जाएं या जनवरी के लास्ट तक तक भी हो सकते हैं। फर्स्ट ईयर वाले बच्चे जो हैं अपनी टेंथ प्लस ट्वेल्थ की मार्कशीट और उसके साथ जो है यदि सीबीएसई के हैं तो माइग्रेशन ज़रूर साथ में अपलोड करेंगे और साथ में फॉर्म जमा भी होगा, ये कॉलेजों में जमा होगा ये, Private और रेगुलर सभी का। Private बच्चों को होम असाइनमेंट्स करने होंगे और जो रेगुलर है उनको मिड टर्म और होम असाइनमेंट ज़रूरी है। जिनके मिड टर्म छूटे हैं वो रेगुलर बच्चों के, उनके दोबारा होंगे, वो अपने कॉलेज में संपर्क करें जिन भी बच्चों के छूटे हैं। एक तारीख को जो है आप लोगों के कॉलेज फिर से रीओपन हो जाएंगे, तो आप लोग तब का वेट करें। और जो एनुअल Exam है उसको लेकर के अभी कोई बहुत मेजर अपडेट नहीं है, बट मुझे लगता है कि सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के जो पेपर हैं वो संभवतया फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में जो है शुरू हो सकते हैं। ख़ास तौर पे थर्ड ईयर के पेपर के जल्दी शुरू होने की संभावना है, तो थर्ड ईयर वाले बच्चे खुद को अलर्ट मोड पर रखें। एमए के छोटे सब्जेक्ट इनके साथ हो सकते हैं, एमए फाइनल के, और प्रीवियस का तो चूँकि सेमेस्टर है तो वो तो फरवरी में निश्चित तौर पर हो जाएगा। जो रिवेल के रिमेनिंग रिजल्ट्स हैं वो संभवतः आज कल में आ जाएंगे। सप्लीमेंट्री का रिजल्ट भी जो है पाँच तारीख के आसपास जो है आ जाना चाहिए। छोटी सी अपडेट है, मैं चाहूँगा कि इसे आप दो, दो आप लोग जो है एक दूसरे के साथ शेयर करें, साझा करें। आप सभी को शुभकामनाएं, wishing you all the best और good luck. Thanks to all of you.